गर्लफ्रेंड के चक्कर में उजाड़ दिया परिवार, बच्चे के बर्थडे के बाद किया तीन का मर्डर। धनबाद, झारखंड। यहाँ हुए ट्रिपल मर्डर मामले में नया खुलासा हुआ है। आरोपी ने गर्लफ्रेंड के चक्कर में पत्नी और दो बच्चों का मर्डर कर दिया है। घटना के तीन दिन बाद भी आरोपी पुलिस गिरफ्त से बाहर है। उसके साथ उसकी गर्लफ्रेंड का मोबाइल नंबर भी ऑफ बताया जा रहा है। घटना के दिन आरोपी ने अपने दो साल के बेटे का बर्थडे भी मनाया था। बुधवार सुबह मां के साथ उसके दो बच्चों के शव कमरे में बिस्तर पर मिले थे। मृतक में दो साल का अक्षय, तीन साल की आभा और बच्चों की मां शामिल है। गुरुवार को इनका अंतिम संस्कार किया गया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक मां अनुपमा देवी का गला पतले तार से घोटा गया, जिससे उसकी पलक झपकते ही मौत हो गई। अनुपमा के गले पर पतले तार के गहरे निशान मिले हैं। पोस्टमार्टम में ये बात भी सामने आई है कि दोनों बच्चों का गला धारदार हथियार से काफी बेदर्दी से रेता गया। इसमें बच्चों का गला तो कटा ही है और साथ ही साथ गले की हड्डियां भी कटी हैं। एक बच्चे के गले की पांच हड्डियां कटी है तो वही दूसरे की तीन। दोनों बच्चों की भी पलक झपकते ही मौत हो गई। मृतका के परिजनों ने पुलिस को एक मोबाइल नंबर उपलब्ध कराया है, जिस पर भैरव काफी देर तक बात करता था। परिजनों ने कहा है कि ये मोबाइल नंबर किसी लड़की का है। बताया जा रहा है कि भैरव के इस लड़की से करीबी रिश्ते थे। इस नंबर का लोकेशन शुक्रवार को रांची में मिला है। धनबाद के एसएसपी मनोज रतन चौथे के अनुसार पुलिस सभी बिंदुओं पर जांच कर रही है। परिजनों की शिकायत पर पति सहित उनके परिजनों पर हत्या का मामला दर्ज कर लिया गया है। जांच के बाद हत्या के कारणों का पता लगेगा। हत्या का आरोपी और मृतक महिला का पति भैरवनाथ शर्मा फरार है। मृतका के पिता के बयान पर पति भैरव और उसके परिजनों के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज कर लिया गया है। दो मंजिला मकान में भैरव अपने माता-पिता के साथ रहता है। तीन कमरे वाले ग्राउंड फ्लोर में भैरव, अंतिम कमरे में पत्नी और बच्चों के साथ रहता है। भैरव बरवाअड्डा में बजुआ ट्रांसपोर्ट में काम करता है। वही भैरव के पिता चाय की दुकान चलाते हैं। मकान विष्णु पांडे नामक व्यक्ति का है, जो अपनी पत्नी को जलाकर मारने के आरोप में धनबाद जेल में बंद है।
तो देखते रहिए all India news प्रिया की रिपोर्ट।